सबका स्वागत है फार्मेसी नॉलेज के इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो लेक्चर में फ्रेंड्स फार्माकोलॉजी का कुछ इंपॉर्टेंस क्वेश्चंस को हम सॉल्व करेंगे ट्रिक के माध्यम से। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आती है तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। तो let's start the video. Friends आज का जो हमारा पहला ट्रिक है फ्रेंड्स एस्प्रिन। एस्प्रिन की साइड इफेक्ट को हम कैसे याद रख सकते हैं? तो फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना है, एस्प्रिन को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स में जमा देना है। जैसे फ्रेंड्स एस्प्रिन को हमको लिखना है ए, ए फॉर अस्थमा। अगर फ्रेंड्स कोई व्यक्ति अस्थमा से ग्रसित है और वह एस्प्रिन यूज कर रहा है तो उसकी साइड इफेक्ट देखा जा सकता है। एस से सैलिसिलिज्म, पी से पेप्टिक अल्सर्स हो सकता है, प्लेटलेट डिसएग्रीगेशन हो सकती है। फ्रेंड्स आई से इंटेस्टाइनल ब्लड लॉस हो सकती है, आर से रे सिंड्रोम्स, आई से आइडियो सिनिक्रेसी एंड एन से नॉइज टिनिटस जिसे हम कहते हैं। फ्रेंड्स तो आप एस्प्रिन की साइड इफेक्ट को एस्प्रिन के नाम से आसानी से याद रख सकते हो। नेक्स्ट है friends drugs used for rheumatoid arthritis. Friends rheumatoid arthritis एक प्रकार की ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स है जिसमें हमारी खुद की इम्यून सिस्टम्स हमारी बॉडी के सेल्स के अगेंस्ट काम करने लगती है और उसके कारण जो अर्थराइटिस डेवलप होती है उसको रूमेटॉइड अर्थराइटिस कहते हैं। तो फ्रेंड्स कौन कौन से ड्रग्स हम रूमेटॉइड अर्थराइटिस में यूज करते हैं आप इस ट्रिक के माध्यम से याद रख सकते हैं। फ्रेंड्स आप सभी को मालूम है शिल्पा शेट्टी। तो फ्रेंड्स शिल्पा, शिल्पा को आप अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जमा दें। फ्रेंड्स एस, एस फॉर सल्फासेलाजिन्स जो एक सल्फोन कैटेगरी का ड्रग्स है, एच फॉर हाइड्रोक्सी क्यूनिन जो फ्रेंड्स क्यूनिन कैटेगरी का ड्रग्स है, I for immuno suppressant, suppressant, L for leflunomides and P for penicillamines and A for A U जिसे गोल्ड भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स आप रूमेटॉइड अर्थराइटिस की ड्रग्स को शिल्पा के नाम से आसानी से याद रख सकते हो। हमारा नेक्स्ट ट्रिक्स है फ्रेंड्स ड्रग्स जो हम यूज करेंगे डाइसल्फाराम लाइक रिएक्शंस डिसऑर्डर्स के केस में। तो फ्रेंड्स आप आसानी से याद रख सकते हो P C C C C M M. Friends आप इसको कैसे याद रख सकते हो, पी एम एम सी के पावर फोर। तो फ्रेंड्स देखते हैं कौन कौन से ड्रग्स हम यूज करते हैं डाइसल्फाराम लाइक रिएक्शंस के केस में। P for procarbazines, C for cefamandole, C for cefotetan, C for cefoperazones. Friends जितने भी सिफ कैटेगरी का जो ड्रग्स आती है आपको मालूम है सेफ सिफेलोस्पोरिन कैटेगरी का ड्रग्स होती है। C for clopramides, chlorpropamides, M for metronidazoles, M for moxalactam. तो फ्रेंड्स मेट्रोनिडाजोल एक प्रकार के एंटी फंगल ड्रग्स यूज करते हैं और मोक्सालेक्टम हमारे ये मोनोबैक्टम कैटेगरी का ड्रग्स है। तो फ्रेंड्स डाइसल्फेराम लाइक रिएक्शंस की कैटेगरी में हम इस प्रकार के ड्रग्स को यूज करते हैं डाइसल्फेराम लाइक रिएक्शंस को ओवरकम करने के लिए।
हम नेक्स्ट डिस्कस करते हैं friends classifications of local anaesthesia. Friends यहाँ पे जो हम क्लासीफाई करेंगे लोकल एनेस्थीसिया को मेडिसिनल केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग क्लासीफाई करेंगे। फ्रेंड्स कोलॉजी के अकॉर्डिंग बिल्कुल यह क्लासिफिकेशन सही नहीं है। फ्रेंड्स अगर हम बात करें मेडिसिनल केमिस्ट्री के अकॉर्डिंग तो जो हमारी लोकल एनेस्थीसिया होती है वो दो भाग में बांटा गया, एमाइड और एस्टर कैटेगरी में। जो अमाइड होती है फ्रेंड्स, जितने भी लोकल एनेस्थीसिया अमाइड कैटेगरी को बिलोंग करती है उसमें दो आई आता है, मीन्स फ्रेंड्स टू बार उसमें आई रिपीट होता है। फ्रेंड्स आप एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हो, लिगोकेंस, बुपिवाकेंस, डिबुकेंस, प्रेलोकेन, रुपिवाकेंस। फ्रेंड्स इन जितने भी ड्रग्स हैं हमारे लोकल एनेस्थीसिया, इन सभी में आप देख सकते हो डबल आई का यूज हो रहा है। फ्रेंड्स इसी तरह से जो एस्टर कैटेगरी का लोकल एनेस्थीसिया होता है उसमें सिंगल आई आता है। जैसे फ्रेंड्स आप एग्जांपल के थ्रू समझ सकते हो, cocaine, procaine, chloroprocaines, tetracaine, benzocaines. Friends local anaesthesia और जनरल एनेस्थीसिया में मैं सिंपली डिफाइन करना चाहता हूँ कि friends local anaesthesia specific part of minor surgery के लिए यूज करते हैं, जबकि जनरल एनेस्थीसिया मेजर ऑपरेशंस के लिए यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स लोकल एनेस्थीसिया जो हमारी होती है ए एन एस पे काम करती है, जबकि फ्रेंड्स हमारी जो जनरल एनेस्थीसिया होता है वो पी एन एस पे काम करती है। तो फ्रेंड्स यह क्लासिफिकेशन लोकल एनेस्थीसिया का आप इस प्रकार से याद रख सकते हो। नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं friends drug causing hirsutisms. Friends वैसे कौन कौन से ड्रग्स है जिसका यूज करने के कारण उसकी साइड इफेक्ट एडवर्स इफेक्ट बोल सकते हैं, हेरस्टिज्म्स डिजीज काउज कर सकता है। तो फ्रेंड्स फिनाइलिन एम सी ए आप याद रख सकते हो, इजीली याद रख सकते हो कैंप। फ्रेंड्स जितने भी हमारे सैनिक होते हैं वह एक कैंप लगा के रहते हैं, तो फ्रेंड्स आप याद रखना आपको camp. Friends C for cyclosporins, A for anabolic steroids. Friends anabolic steroids को आप कैसे याद रख सकते हो, जितनी भी ओलोन कैटेगरी के ड्रग्स आएगी, olone O L O N E, तो फ्रेंड्स वह हमारी एनाबॉलिक स्टेरॉइड कैटेगरी की ड्रग्स होती हैं। M for minoxidils and P for phenytoins. तो फ्रेंड्स ड्रग्स काउजिंग हेरोस्टिज्म्स को आप सिंपली याद रख सकते हो, camp, C for cyclosporine, A for anabolic steroids, M for minoxidils and P for phenytoins. Next हम डिस्कस कर लेते हैं friends drug causing Steven Johnson syndromes. वह कौन कौन से ड्रग्स है जिसके यूज करने के कारण उसकी एडवर्स इफेक्ट हो सकती है, साइड इफेक्ट हो सकती है Steven Johnson syndromes. फ्रेंड्स आप आसानी से याद रख सकते हैं सॉल्ट भी। फ्रेंड्स अपन नमक यूज करते हैं उसको अपन बोलते हैं सॉल्ट, और सॉल्ट में क्या है फ्रेंड्स विटामिन बी, आपको याद रखना है सॉल्ट बी। तो friends S for sulphonamide, A for allopurinols, L for lamotrigines, T for thioacetazones, B for bisacodyls. तो फ्रेंड्स इन सारे ड्रग्स को यूज करने के कारण Steven Johnson syndromes हो सकती है। फ्रेंड्स इनमें से कुछ और ड्रग्स है जैसे phenytoins, carbamazepines, phenobarbitals, lamotrigines, penicillins and erythromycins. ये सारे ड्रग्स भी अपने को Steven Johnson syndromes काउज करता है। तो फ्रेंड्स Steven Johnson syndromes बहुत ही इंपॉर्टेंट सिंड्रोम्स है, बार बार एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स आपको आसानी से याद रखना Steven Johnson syndromes कौन कौन से ड्रग्स काउज करता है।
नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड कॉन्स्टिपेशन काउजिंग ड्रग्स। वैसे कौन कौन से ड्रग्स है जिसके यूज करने के कारण कॉन्स्टिपेशन हो सकती हैं। तो फ्रेंड्स हमारा ट्रिक है कॉन्स्टिपेशन। फ्रेंड्स आप कॉन्स्टिपेशन को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर्स में लिखें। कॉन्स्टिपा फ्रेंड्स कॉन्स्टिपा को अपन अल्फ़ाबेटिकल्स में कैपिटल अल्फ़ाबेटिकल्स में लिखें। Friends C for C C B calcium channel blockers जिसके अंतर्गत में वेरापामिल्स हैं और अदर ड्रग्स आती है। कैल्शियम कार्बोनेट्स भी अपन इसमें काउज कर सकते हैं constipations. O for opiates friends जितनी भी ऑर्गेनोफॉस्फेट कैटेगरी की ड्रग्स आती है, जितने भी ओपिएट्स ड्रग्स हैं उसके कारण भी कॉन्स्टिपेशन हो सकती है। N for ganglion blockers, ganglion blocker drugs cause कर सकता है। एस फॉर सल्फेट बेरियम्स के कारण हो सकता है। T for T C A friend tetracyclines और थैलिडोमाइड के कारण से अपने को कॉन्स्टिपेशन हो सकते हैं। आई से आयन एक्सचेंज रेजेंस के कारण हो सकती है। पी से फिनोथाइजेंस के कारण हो सकती है और A for aluminium hydroxides. Friends आपको एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड्स को याद रखना है फ्रेंड्स, क्योंकि एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड के कारण कॉन्स्टिपेशन होती है और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के कारण से डायरिया होती है। तो फ्रेंड्स जितने भी अपन सिरप यूज करते हैं, जितने भी कॉन्स्टिपेशन की सिरप आती है फ्रेंड्स, उसमें बैलेंस होती है मैग्नीशियम और एल्युमिनियम का, ताकि हमें कॉन्स्टिपेशन और अपने को डायरिया ना हो। ये दोनों को मेंटेन करने के लिए एल्युमिनियम और मैग्नीशियम का कंपोजिशंस में फ्रेंड्स जितने भी आपकी सिरप आती है कॉन्स्टिपेशंस के लिए वो यूज किया जाता है। फ्रेंड्स ए फॉर एल्युमिनियम को आपको आदि रखना है। तो फ्रेंड्स कॉन्स्टिपेशंस काउजिंग ड्रग्स आप कॉन्स्टिपा के नाम से आसानी से याद रख सकते हो। नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं friends drug safe for the treatment of hypertension in pregnancy. Friends आपको मालूम है प्रेगनेंसी के केस में किसी भी प्रकार की कैटेगरी के ड्रग्स को हम without the consult of doctors use नहीं करते हैं, चूँकि फ्रेंड्स ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके प्लेसेंटा के थ्रू हमारे चाइल्ड को इफेक्ट कर सकती है। न्यूबॉर्न बेबी जो मदर्स की यूट्रस में डेवलप हो रही होती है उनकी प्लेसेंटा के द्वारा ब्लड ब्रेन बैरियर से उनकी कि, किसी भी ऑर्गन्स को डैमेज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसीलिए प्रेगनेंसी के केस में अगर कोई व्यक्ति, कोई महिला अगर हाइपरटेंशन से ग्रसित हो जाती है तो फ्रेंड्स उस केस में हमको किस प्रकार के ड्रग्स को यूज करने हैं आप ट्रिक से आसानी से याद रख सकते हो। फ्रेंड्स हमारा ट्रिक है better mother care during hypertension pregnancy. Friends जो महिला की हाइपरटेंशन बीपी बढ़ जाती है उस केस में वह बहुत ही केयर होती है। तो फ्रेंड्स बहुत ही केयर करती है। तो फ्रेंड्स इसी से बना लिया हमने B for beta blockers. Friends cardioselective labetalols, beta blockers cardioselective अपन यूज करेंगे। इसमें M for methyl dopa drug of choice होती है। फ्रेंड्स मिथाइल डोपा और क्लोनिडिन दोनों ड्रग ऑफ चॉइस होती है in case of pregnancy hypertension. Friends ये हमारा सेंट्रल एक्टिंग सिम्पैथोमाइमेटिक कैटेगरी की ड्रग्स आती है एंटी हाइपरटेंशन में।
ड्यूरिंग ड्यू से friends dihydropyridines calcium channel blockers में अपन यूज करते हैं डाईहाइड्रोपायरिडिन्स, मतलब फ्रेंड्स जितने भी डिपिन कैटेगरी की ड्रग्स आती है, एम्लोडिपिन, फेलोडिपिन, नाइफेडिपिन, निकारडिपिन, इस कैटेगरी की ड्रग्स को यूज करेंगे dihydropyridine calcium channel blocker. H for hypertension, hydralazine drug of choice होती है hypertension emergency in pregnancy. Friends अगर कोई महिला प्रेगनेंसी है, प्रेगनेंसी स्टेज में है और फ्रेंड्स उनकी इमरजेंसी केस में हाइपरटेंशन के ड्रग्स देना है तो हाइड्राजिन ड्रग ऑफ चॉइस होती है। P for prazosin, pregnancy for prazosin. Friends आपको मालूम है पैराजोसिन अल्फा ब्लॉकर की कैटेगरी है। पैराजोसिन कैटेगरी को आप आसानी से याद रख सकते हो अल्फा ब्लॉकर्स की एजोसिन। फ्रेंड्स जिसमें भी आता है पैराजोसिन, टॉक्साजोसिन्स, ये सारी कैटेगरी की ड्रग्स को आप आसानी से यूज कर सकते हो friends in case of pregnancy. हम डिस्कस कर लेते हैं friend drug causing gynaecomastia. Friends किस कैटेगरी के ड्रग्स अपन यूज करते हैं जिनके कारण गायनेकोमेस्टिया जैसी रोग डेवलप हो सकती है, डिजीज काउज हो सकती है। फ्रेंड्स हमारा ट्रिक बहुत ही फनी है इसके लिए। Desi gossypol are most common cause for gynaecomastia in Korean people. Friends Korean people आप यहाँ पे कुछ भी ले सकते हो फ्रेंड्स, के की जगह पे आप किरण कर दीजिए। Desi gossypol are most common cause for gynaecomastia in Korean people. तो फ्रेंड्स आपको याद रखना कैसे देसी, देसी को friends D for digitalis, digitalis मालूम है फ्रेंड्स कंजस्टिव हार्ट फेलियर्स के केस में यूज़ किए जाने वाले ड्रग्स हैं। E for ethionamides, ethionamide friends अपन ये अपने second category second line antituberculosis drugs हैं। Estrogens, S for spironolactone, potassium sparing बोलता है डायरेटिक्स है फ्रेंड्स जो अपन पढ़े थे डायरेटिक्स के केस में। I for isoniazid first line of anti tuberculine drug होती है। G for griseofulvin, griseofulvin anti fungal drugs होती है। R for reserpine, M for methyl dopa, C for cimetidine और कैरेप्ट्रो cyproterone acetate, F for fluma flutamides, G for goserelins, K for ketoconazole, P for phenytoin. Phenytoins anti epileptic drug होती है। कैटाकोनाजोल्स जो होती है फ्रेंड्स ये फंगल इन्फेक्शन से यूज़ किए जाने वाले ड्रग्स होती है। तो फ्रेंड्स ये सारे ड्रग्स गायनेकोमेस्टिया काउजिंग्स ड्रग्स होती है। अगर अपन बिना डॉक्टर की कंसल्ट्स में इस प्रकार की कैटेगरी के ड्रग्स को यूज़ करते हो तो गायनेकोमेस्टिया सीवियर जैसी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। फ्रेंड्स मैं ब्रीफ में आपको बताना चाहूँगा गायनेकोमेस्टिया होती क्या है। Friends female like breast development होने लगती है मेल में किसी हार्मोनल डिसबैलेंस के कारण। तो फ्रेंड्स आप इस प्रकार के ड्रग्स को यूज करने से पहले आप एक बार डॉक्टर के कंसल्ट्स में इस प्रकार के कैटेगरी के ड्रग्स को यूज करें। नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं friend drugs inhibiting metabolism enzymes. Friends और कौन कौन से ड्रग्स हैं जिनके कारण मेटाबॉलिज्म एंजाइम को इनहिबिट कर सकती हैं। तो हमारा ट्रिक है friend all Indian man can die for country voluntarily and maintain sound peace and quiet everyone drawing peroxy of killer simi can verify it. तो फ्रेंड्स आप इसके माध्यम से आसानी से याद रख सकते हो ऑल फॉर Allopurinols, Indian for isoniazid, M for metronidazoles, can for clarithromycin, di for disulfirams, country for chloramphenicol. हम नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स मेटाबॉलिज्म एंजाइम इंड्यूसर्स। वैसे कौन सी ड्रग्स होती है जो मेटाबॉलिज्म हमारे एंजाइम के इंड्यूस कर देती हैं? तो फ्रेंड्स हमारा ट्रिक है Ram black car goes put put and smokes. Friends आप इस ट्रिक के माध्यम से याद रख सकते हैं मेटाबॉलिज्म एंजाइम इंड्यूसर्स। राम से फ्रेंड्स रिफाम्पिन, ब्लैक से बार्बिचुरेट्स, कार से कार्बामाजिपिन्स, गोज से ग्रेसियोफुल्विन्स, पुट से फिनोटोइंस, पुट से phenobarbital and smoking cigarette. Friends ये सारे ड्रग्स मेटाबॉलिज्म इंड्यूसर्स होती है, एंजाइम मेटाबॉलिज्म इंड्यूसर्स होती हैं। ट्रिक है friends Ram black car goes put put and smokes. हम नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं friends drug causing hypokalemia. Friends वह कौन कौन से ड्रग है जिसके कारण हमारी बॉडी में पोटासियम की लेवल की डेफिशिएंसी हो जाती है? तो फ्रेंड्स आप ट्रिक से याद रख सकते हो बेड फिट। फ्रेंड्स क्या है bed fit? B for beta two agonist. Friend beta two agonist category की जो ड्रग्स होती है हाइपोकैलेमिया काउज करती है। A for amphotericin B, D for digoxin, F for furosemide, foscarnet, I for insulin और T for thiazides. Friends thiazide अपने हाई एफिकेसी डायरेटिक्स कैटेगरी की ड्रग्स होती है। थायजाइड्स के अंतर्गत बहुत सारे ड्रग्स आती हैं। तो फ्रेंड्स बेड फिट के माध्यम से आप याद रख सकते हो ड्रग काउजिंग हाइपोकैलेमिया। हम नेक्स्ट डिस्कस कर लेते हैं friends cholinergic. Friends organophosphate side effect, कौन कौन सी ड्रग्स की ऑर्गेनोफॉस्फेट साइड इफेक्ट हो सकती है? तो फ्रेंड्स ट्रिक जो हमारा है dumbbells. Friends dumbbells, D for diarrhoea, U for urinations, M for micturitions, B for bronchoconstrictions, L for lacrimations, E for excitations of nicotinic synapses, S for sweating और एस फॉर सलाइवेशंस। फ्रेंड्स इन सभी हमारी साइड इफेक्ट होती है cholinergic कैटेगरी की ड्रग्स यूज करने के बाद इन सारे सिम्टम्स को आप देख सकते हो। नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं friends drug causing erectile dysfunctions. कौन कौन से कैटेगरी के ड्रग्स यूज करने के कारण हमारे इरेक्टाइल डिसफंक्शंस हो सकती हैं? तो फ्रेंड्स हमारा ट्रिक है stop erection. Stop erection, S for S S R I fluoxetines, T for thiouridazones, O for methyl dopa. Friends O for methyl dopa होता है और P for propranolols. Friends propranolols जो होती है इन कैटेगरी ड्रग्स यूज करने के कारण हमारे इरेक्टाइल डिसफंक्शंस हो सकती हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं friend drug which show metallic taste. Friends कौन कौन सी ड्रग्स होती है जिनके कारण मेटालिक टेस्ट आती है? तो फ्रेंड्स हमारा ट्रिक है मॉम्स वादा। फ्रेंड्स मॉम वादा। फ्रेंड्स वादा का मतलब होता है प्रोमिस, जो हमारे मॉम्स हैं वह हमसे वादा करती हैं। तो friends M for metronidazoles, V for vincristine, A for acetazolamides, D for disulfirams and A for auranofin. Friends auranofins. तो फ्रेंड्स इस कैटेगरी के ड्रग्स यूज करने के कारण मेटालिक टेस्ट हमारी देखने को मिल सकती है।
So friend thanks for watching this video. Friends अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फ्रेंड्स नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं फार्माकोलॉजी टू ट्रिक के साथ आप कुछ क्वेश्चंस को याद कर सकते हो। तो friends thanks for watching this video again.